बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम traders, I am your fellow trader Ayub Rana and you are watching your own channel Trade Track. आज की वीडियो में हम gold को 30 मार्च थर्सडे के लिए एनालाइज करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इकोनॉमिक कैलेंडर में देखते हैं आज के दिन हमारा यूएसडी का डेटा कौन सा है। यूएसडी के डेटा की बात करें तो पाकिस्तान वक्त के मुताबिक शाम साढ़े पाँच बजे five thirty P M according to Pakistan time हमारे पास यूएसडी का इंपॉर्टेंट डेटा है, जिसमें जीडीपी है, quarter by quarter unemployment claims हैं, फाइनल जीडीपी प्राइस इंडेक्स है। अब जीडीपी का जो डेटा आता है तीन तरह का आता है, एक एडवांस होता है, एक प्रीलिमिनरी होता है, एक फाइनल होता है। जो फाइनल होता है ये इंपॉर्टेंट डेटा होता है, तो अब आपने इस पर नज़र रखनी है। इस डेटा की मैं थोड़ा आपको एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ। जीडीपी क्या होती है? एक कंट्री में number of products produced in a time. अब ये क्वार्टर बाई क्वार्टर है तो इसमें ये देखा जाता है कि एक क्वार्टर में प्रोडक्शन कितनी हुई है किसी कंट्री में, और ये काम सादा सा इंसान भी समझ सकता है। अगर तो प्रोडक्शन बढ़ रही है तो इसका मतलब है डिमांड बढ़ रही है, क्योंकि अगर डिमांड चीज़ों की बढ़ेगी तो वो पीछे से उनकी प्रोडक्शन ज़्यादा होगी ना। तो ये दोनों कोरिलेटेड हैं, डिमांड और प्रोडक्शन। अगर डिमांड बढ़ रही है, प्रोडक्शन बढ़ रही है, तो एक सादा सा बंदा भी अंदाज़ा लगा सकता है कि इकॉनमी जो है ग्रो हो रही है। इकॉनमी ग्रो होना क्या होता है कि किसी कंट्री की इकॉनमी जब ग्रो होती है उस कंट्री के लिए पॉजिटिव चीज़ होती है। तो लास्ट ईयर का लास्ट सॉरी जो हमारा प्रीवियस है 2.7% है फाइनल जीडीपी का नंबर। अब अगर 2.7 से अभी भी एक्सपेक्टेड जो है आप देखें तो 2.7 है। अगर 2.7 या 2.7 से ऊपर आता है, यानी कि 2.8 या 2.9 आता है, तो भी ये पॉजिटिव होगा यूएस के लिए। लेकिन अगर 2.7 से ये नंबर नीचे आता है तो इसका मतलब क्या है कि कंट्री की जो प्रोडक्शन है वो नहीं बढ़ रही, इकॉनमी जो है स्लो डाउन हो रही है, रिसेशन का डर है, तो ये नेगेटिव चीज़ होगी। उसके बाद बात करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स का। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता होगा मैंने अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स को एक्सप्लेन किया हुआ है। अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स क्या होते हैं कि किसी भी कंट्री में जो मतलब कि डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनमें क्या होता है, अनएम्प्लॉयड पीपल को पे किया जाता है, यानी कि जो विलिंगली अनएम्प्लॉय नहीं है, यानी कि जिनको काम नहीं मिला तो उनको पे किया जाता है। लेकिन ये क्या चीज़ होती है कि इकॉनमी पे बोझ होता है। जितनी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती है तो आप देखेंगे जितनी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी वो कंट्री पे बोझ होगा। एक तो उस कंट्री की जो वर्किंग फोर्स है उसको यूज़ नहीं किया जा रहा, दूसरी बात यह है कि वो उल्टा कंट्री को, इकॉनमी को उनको पे करना पड़ रहा है, जो कि कोई काम भी नहीं कर रहा इकॉनमी में, कोई यानी कि अपना हिस्सा भी नहीं डाल रहा, फिर भी उनको पे करना पड़ा है। तो ये इकॉनमी पे बोझ होता है। अगर ये नंबर जो है बढ़ जाते हैं तो ये नेगेटिव चीज़ होती है। अभी इनके प्रीवियस नंबर्स की बात करें तो 191 है और एक्सपेक्टेड 196 है। अगर तो ये 191 से ग्रेटर नंबर आता है तो इसका मतलब क्या है कि अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स बढ़ गए हैं। आपने इसको रिजल्ट को कंपेयर करना होता है प्रीवियस से। प्रीवियस से अगर ये बड़े आ जाएँ, ज़्यादा नंबर आ जाएँ, तो इसका मतलब कि अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स बढ़ गए हैं और कंट्री की कंट्री पे जो है बोझ बढ़ रहा है, यानी कि इकॉनमी पे बोझ बन रहा है, इकॉनमी के लिए नेगेटिव नंबर होगा। अगर 191 से लोअर आता है ये नंबर, इसका मतलब होता है।
कि अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स जो हैं वो कम हो गए हैं और इकानमी बोझ इकानमी पे बोझ जो है कम हो गया तो ये पॉजिटिव चीज़ होगी। तो डेटा के टाइम इस तरह से आप डेटा को एनालाइज कर सकते हैं। मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको सही तरह से एक्सप्लेन कर दूँ ताकि आप डेटा को देख के खुद से डिसाइड कर सकें क्या ये पॉजिटिव डेटा है या negative. Final GDP index quarter by quarter ये इंडेक्स जो है ये भी फाइनल जीडीपी की तरह होगा। 3.9 से अगर अबव आया तो ये पॉजिटिव होगा, अगर लोअर आया तो नेगेटिव होगा। नेक्स्ट हमारे पास 7:30 पीएम पे लीस्ट इम्पैक्ट डेटा है, नेचुरल गैस स्टोरेज है। उसके बाद 10 P M at ten P M according to Pakistan time हमारे पास एफ एम सी मेंबर कशकारी स्पीच है, तो ये भी लीस्ट इंपॉर्टेंट डेटा है। नेक्स्ट चलते हैं जी चार्ट्स की तरफ। चार्ट्स की बात करते हैं, लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा जो प्राइवेट ग्रुप है अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त जा रहा है। अगर आपने मेरा प्राइवेट ग्रुप अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन आई बी लिंक्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। आई बी चेंज कीजिए, मुझे स्क्रीनशॉट भेजिए, मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा। सेकेंडली हम हमारा जो प्राइवेट ग्रुप है उसमें सिर्फ हम gold को ट्रेड करते हैं, जैसे कि यहाँ पे भी मैं gold को एनालाइज करता हूँ। मेरा मानना यह है कि अगर आप एक ही पेयर पे ट्रेड करते हैं तो आपका फोकस ज़्यादा बना रहता है, क्योंकि एक पेयर को ट्रेड करने के लिए आपको सिर्फ उस पेयर को नहीं देखना होता। अब अगर आप gold को ट्रेड कर रहे हैं तो आपको यूएस टेन ईयर यील्ड्स और डॉलर इंडेक्स पर नज़र रखनी पड़ती है, यूएस की फंडामेंटल्स पे नज़र रखनी पड़ती है। तो एक पेयर को ट्रेड करने का मतलब है आप एक इकॉनमी को ट्रेड कर रहे हैं। अगर यूएस की इकॉनमी का आपको नॉलेज है तो आप gold को सही से ट्रेड कर सकते हैं। इसलिए डिफरेंट डिफरेंट पेयर्स में अगर आप हाथ डालेंगे तो आप उनको फंडामेंटली नहीं समझ सकते और हर पेयर का बिहेवियर होता है। अगर आप हर पेयर के बिहेवियर को नहीं समझ सकते तो इस तरह से आप नाकाम हो सकते हैं। मेरे मानने मेरा मानना ही है। तो I prefer gold, मैं सिर्फ एक ही पेयर ट्रेड करता हूँ। तो हमारा जो कल का प्रॉफिट है अल्हम्दुलिल्लाह वो हमारा हंड्रेड पिप्स अबव है। और जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि मुझे कोई डायरेक्शन नहीं दिखाई दे रही gold में, तो डायरेक्शन gold में थी ही नहीं कल। कल gold रेंजिंग रहा और जो लेवल मैंने आपको बताया था वो परफेक्टली प्ले हुए। खैर आई बी लिंक्स डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप आई बी चेंज करके मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। और सेकेंडली ये है कि वीडियो को लाइक और कमेंट लाजमी क्या करें, आपका कमेंट लाजमी है क्योंकि मेरी जो चैनल है ये छः मंथ से यानी कि मैंने वीडियोस अपलोड नहीं की तो थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड है। आप इस पर कमेंट्स करेंगे, लाइक्स करेंगे तो इंटरेक्शन बढ़ेगा, इंटरेक्शन बढ़ेगा तो मेरी वीडियो रिकमेंडेशन में जाएगी। Thank you so much. चलते हैं जी चार्ट्स की तरफ। ये जो है टेन ईयर यील्ड्स का चार्ट है। यहाँ पे अगर देखें तो मैंने आपको बताया था कि ये जो फेयर वैल्यू गैप है अभी तक ये टेस्ट नहीं हुआ। कल ये हमारे पास दो दिन पहले बना था। अभी क्या है कि मार्केट जो है अगेन इस फेयर वैल्यू गैप को 3.5 या 3.5 3.48 के एरिया तक यहाँ पे टेस्ट कर सकती है। यहाँ से भी अगेन टेन ईयर यील्ड्स पॉजिटिव हो सकती हैं और ये लिक्विडिटी लेने जा सकती हैं। अगर तो ये fair value gap I think इसको होल्ड करना चाहिए। अगर ये होल्ड करता है तो यहाँ से पॉजिटिव होंगे, अदरवाइज ये वापस नीचे भी आ सकते हैं। बट हाईली चांसेस ये है कि ये होल्ड करेगा जो फेयर वैल्यू गैप है मार्केट को। टेन ईयर यील्ड्स का चार्ट जो है वो यहाँ से पॉजिटिव हो सकता है।
चार घंटे के चार्ट में देखते हैं जी, चार घंटे के चार्ट में जैसा कि मैंने आपको बताया था, अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्टली वैसा ही हुआ। ये जो है चार घंटे का ऑर्डर ब्लॉक है, ऑर्डर ब्लॉक से मार्केट ने रिजेक्शन ली, अभी मार्केट अगेन टेस्ट करने जा रही है ऑर्डर ब्लॉक को। इस ऑर्डर ब्लॉक से हमें थोड़ी रिट्रेसमेंट एक्सपेक्टेड है, जो कि आपको 3.5 या 3.45 के एरिया तक इस फेयर वैल्यू गैप या इस लो को टेस्ट करते हुए मार्केट दिखाई दे सकती है एंड then market अपना ऊपर कंटिन्यू कर सकती है मोमेंटम, क्योंकि चार घंटे का जो स्ट्रक्चर है वो ब्रेक हो चुका है। यहाँ पे देखें ये स्विंग था, इसको मार्केट ने ब्रेक किया चार घंटे का, और चार घंटे का स्ट्रक्चर इस टाइम टेन ईयर यील्ड्स का पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो नेक्स्ट चलते हैं जी डॉलर इंडेक्स की तरफ। डॉलर इंडेक्स को अगर डेली के चार्ट से शुरू करें, डॉलर इंडेक्स का ये डेली का चार्ट है। डेली के चार्ट में जैसा कि मैंने आपको बताया था परफेक्टली वैसा ही हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने आपको ये वॉल्यूम इम्बैलेंस बताया था, मैंने कहा था कि मार्केट इसको टेस्ट करेगी और अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट ने इसको टेस्ट किया और यहीं से ही हमें बेरिश मूव देखने को मिली इसमें। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट देखें तो यार डॉलर इंडेक्स जो है इस टाइम डायरेक्शन लेस यानी कि मुझे न्यूट्रल दिखाई दे रहा है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत मेरा जो बायास है इसमें वो बुलिश है, ये थोड़ा ऊपर जा सकता है। ऊपर जाते हुए one zero three point four या फाइव के तक ये जा सकता है। एंड then data पे डिपेंड करेगा, डेटा अगर पॉजिटिव आया तो ये मजीद भी ऊपर जा सकता है, अदरवाइज ये बेरिश आएगा। तो हम चार घंटे के चार्ट में थोड़ा देख के क्लियर करते हैं। चार घंटे के चार्ट में अगर हम देखें तो इसमें भी वही चीज़ है जैसा कि मैंने आपको लेवल्स बताए थे, उन्होंने परफेक्टली काम किया है। ये चार घंटे का ऑर्डर ब्लॉक था, ऑर्डर ब्लॉक से आपको रिजेक्शन हुई, ये वो वॉल्यूम इम्बैलेंस था, वॉल्यूम इम्बैलेंस से ये नीचे आया। अभी ये वॉल्यूम इम्बैलेंस को सेकंड टाइम टेस्ट करने जा रहे हो सकता है इस टाइम वॉल्यूम इम्बैलेंस को ब्रेक करे और ऊपर चार घंटे का ऑर्डर ब्लॉक है one zero three point two seven zero three point three का एरिया, यहाँ से रिजेक्शन लेके ये वापस डाउन आ सकता है। इसमें जो है चार घंटे का structure shift I don't think कि अभी हुआ है, नहीं इसमें स्ट्रक्चर शिफ्ट नहीं हुआ चार घंटे का अभी, तो ये अभी बेरिश रह सकता है, लेकिन डेटा पे डिपेंड करेगा मजीद। चलते हैं जी gold की तरफ। Gold को हम डेली के चार्ट से देखेंगे, डेली में क्या सिचुएशन है आप देखें तो डेली की कल छोटी सी कैंडल बनी है और इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि इसने जो ये कल स्विंग, ये देखें इस स्विंग को इसने ब्रेक किया था पहले नीचे की तरफ फिर ऊपर की तरफ, तो इसी स्विंग को इसने होल्ड किया नाइनटीन सिक्सटी फिफ्टी एट के आसपास और यहीं से हमें एक बुलिश मूव देखने को मिली। अभी अगर आप देखें तो मार्केट जो है रेंज को टाइट करती जा रही है, ये देखें ये, तो ये रेंज टाइट होती जा रही है। अब डेली में ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल बनी है, आपको इसके ब्रेकआउट का वेट करना पड़ेगा। जिस साइड पे ब्रेकआउट होगा तो आप कह सकते हैं कि मार्केट का ट्रेंड उस साइड पे होगा, लेकिन मोस्टली ये जो है पैटर्न है बुलिश होता है। अब रेंज टाइट होती जा रही है, इसमें आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप ऊपर नीचे खेल सकते हैं, यानी कि ऊपर से सेल नीचे से बाय कर सकते हैं अपने लेवल्स पे कंफर्मेशन लेके। तो हम इसको चार घंटे के चार्ट में देखेंगे कि कहाँ से हमें सेल या कहाँ से बाय करना है। चार घंटे के चार्ट में देखें तो अल्हम्दुलिल्लाह gold में भी हमारे लेवल्स परफेक्टली प्ले हुए। मैंने आपको नाइनटीन फिफ्टी एट से फिफ्टी का या बाइंग जोन बताया था और अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट ने एग्जैक्टली तकरीबन फिफ्टी एट पॉइंट सेवन को हिट किया है। और मैंने जो है सिंपल सा फार्मूला बताया हुआ है अपने ग्रुप में भी, आप लोगों को भी मैं बताता हूँ। बाय करना है तो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर देखें, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर क्या होता है, पाँच मिनट के चार्ट में मार्केट किसी स्विंग को ब्रेक करे, स्विंग ब्रेक करने के बाद इसको डब्ल्यू पैटर्न भी कहा जाता है। यहाँ पे मार्केट आए अपने एरिया को टेस्ट करें, यहाँ से बाय करें, स्टॉप लॉस इस स्विंग के नीचे, ठीक है। सिंपल सा फार्मूला है। और अगर आपने सेल करना है तो इसी तरह ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर देखें, मार्केट पाँच मिनट में अपने स्विंग को ब्रेक करें, स्विंग ब्रेक करने के बाद अपने इस एरिया में आए, यहाँ से सेल करें। सिंपल सा फार्मूला, सेल सॉरी और अपना स्टॉप लॉस जो है इस हाई पे रखें। तो ये फार्मूला जो है इसको देख के ही आपने ट्रेड लेनी है, अदरवाइज आपने ट्रेड नहीं लेनी जब तक आपको कंफर्मेशन ना हो। अब आज के दिन एरिया की बात करें, अगर आप तो बाय में इंटरेस्टेड हैं तो बाय के लिए आपका एरिया अगेन 58 से 50 है। 58 से 50 के एरिया में आपको पाँच मिनट का ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर मिलता है, वेल एंड गुड है तो बाय करें, अदरवाइज ना करें। सेकंड लेवल अगर तो आपका 50 ब्रेक हो जाता है तो फिर आप वेट करेंगे अपने 41 से 37 के एरिया का, इस एरिया का, इस एरिया में gold आता है। अगर तो ये एरिया होल्ड नहीं करता, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये जो एरिया है 50 वाला, ये अगेन gold को होल्ड करेगा और यहाँ से अगेन एक बाय मूव निकल सकती है, ठीक है। अगर तो इन केस ये होल्ड नहीं करता, सेकंड लेवल है आपका 41 से 37 का है। देखना आपने लाजमी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर या पाँच मिनट का ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो, आपको टेस्ट मिले तो आप बाय करें, अदरवाइज ना करें। इस चीज़ को लाजमी जहन में रखिएगा कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर लाजमी देखना है और उसकी लोअर स्विंग पे आपने स्टॉप लॉस देना है, स्टॉप लॉस लाजमी यूज़ किया करें। अब सेकंड लेवल अगर आपने सेल करना है तो सेल कहाँ से करना है? सेल के लिए मेरे जो लेवल है मैंने आपको कल भी बताया था, जो कि कल भी हिट नहीं हुआ, 1979 से 84 I think so, yes 78, 1978 से 84 का लेवल है। अगर तो यहाँ पे आता है आपको पाँच मिनट में ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर देता है तो यहाँ से सेल करें, स्टॉप लॉस इसके हाई पे रखें, एटी फोर फाइव या नाइन्टी या कहीं पे भी। ये जो सारा एरिया है मैं इसको सेलिंग एरिया कंसीडर करूँगा। अगर इस एरिया में कहीं भी आपको कंफर्मेशन होती है तो आप सेल कर सकते हैं, कंफर्मेशन वही है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको पंद्रह मिनट में थोड़ा क्लियरली समझा देता हूँ कि आपने करना क्या है। लिक्विडिटी जो है इसमें मेन कॉन्सेप्ट है, लिक्विडिटी आपने लाजमी देखनी है। अब यहाँ पे देखें पंद्रह मिनट में क्या है, ये आपका कल का लो लगा है, ठीक है। और ये है एक बड़ी रेंज, तो देखें तो यहाँ से है 1972 से नाइनटीन फिफ्टी एट, ये एक बड़ी रेंज है। अब इस बड़ी रेंज के अंदर इंटरनल रेंज, अभी एक कॉन्सेप्ट है समझा देता हूँ मैं आपको। एक होती है बड़ी रेंज, उसके अंदर एक छोटी रेंज होती है जिसको इंटरनल रेंज कहा जाता है। इंटरनल रेंज क्या है, इंटरनल रेंज देखें तो आपकी जो है 19 जो है 60 से ये है आपके पास 1968, एक रेंज है 72 से 58, एक इंटरनल रेंज है 68 से 60 तक, ठीक है। अब क्या होगा आज के दिन, अगर तो मार्केट आपको 60 के नीचे यहाँ पे इसकी इंटरनल रेंज की लिक्विडिटी लेती है, लिक्विडिटी लेने के बाद यहीं पे आपको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर दे देती है, तो यहीं से बाय करें। फर्स्ट क्या हो गया कि इंटरनल रेंज की लिक्विडिटी यानी कि 60 के नीचे कैंडल जाए, क्लोजिंग दे या ना दे कोई मसला नहीं है, कैंडल जाए, लिक्विडिटी ग्रैब करें इन लोस की, ठीक है। उसके बाद आपको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर मिले तो बाय करें।
दूसरी आप दूसरा सिनेरियो क्या है, आप बायर तो हैं आप, क्योंकि लो पे ठहर मार्केट तो यहाँ से बाइंग ही देखनी पड़ेगी। दूसरी सिचुएशन ये है कि जो एग्जैक्ट रेंज है, बड़ी रेंज 58 की, मार्केट जो है इसको वायलेट करे, इसका लो ले, लो लेने के बाद यहाँ पे आपको ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर दे तो आप बाय करें। दो सिचुएशन मैंने आपको बताई है, या तो इंटरनल रेंज की लिक्विडिटी ले मार्केट, या फिर बड़ी रेंज जो आपकी असल रेंज है 1958 की, 58 के नीचे मार्केट आए, थोड़ी बिक जाए, वहाँ पे आप बाय करें तो फिर आप वहाँ पे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर पे बाय करें। इस तरह से इन दो चीज़ों को आपने देखना है, उसके बाद बाइंग करनी है। And after all thank you for watching and good luck for your trades. अल्लाह हाफिज़।